हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बढ़िया होंगे। तो कुछ टाइम पहले हमारी वीडियो आई थी Campus France के बारे में और काफ़ी अच्छे रिस्पांस भी आया हमारे उस वीडियो पे। लेकिन हम देख रहे थे कि काफ़ी सारे लोगों के हमारे को मैसेजेस और ईमेल्स आ रहे थे कि Campus France interview भी प्लीज़ कवर कीजिए। तो आज हम लेके आ रहे हैं उसी वीडियो को आप सभी लोगों के लिए। तो इस वीडियो में जो हम चीज़ें कवर करेंगे, सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ ताकि आपको पता रहे कि ये वीडियो क्या क्या कवर कर रही है। हम documents कवर करेंगे, आपको क्या क्या documents वहाँ पे लेके जाने हैं। सबसे पहले क्वेश्चंस जो आप लोगों से पूछे जाएंगे वो आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। अगली चीज़ कि चीज़ें जो आपको दिमाग में रखनी होंगी, जो आपको वहाँ पे नहीं बोलनी है, और साथ ही साथ डोंट्स जो आपको नहीं करने हैं, मतलब जो आपको करना नहीं है, आपको वो चीज़ बोलनी नहीं है वहाँ पे बिल्कुल भी। तो ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आप लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी ये। और शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Campus France interview आखिर है क्या, इसके बारे में बता के। तो आपने Campus France का फॉर्म भर दिया, आपने सब कुछ कर दिया, आपकी प्रोफाइल अप्रूव हो चुकी है। अब प्रोफाइल अप्रूव होने के बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो आपको Campus France interview के लिए एक ईमेल आता है। तो आप उस interview को एक्सेप्ट करेंगे, आप उस interview के लिए जाएंगे। सबसे पहले आपको दो documents मिलेंगे Campus France की वेबसाइट से, आप उनको डाउनलोड कर लीजिए और एक डेट फिक्स कर ली जाएगी जिस दिन आपको interview देना होगा। तो कोई स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, इस interview में कुछ ऐसा नहीं होगा कि आपको ग्रिल करेंगे वो कुछ, या आपसे कुछ ज़्यादा ही मुश्किल सवाल पूछे जाएंगे। बहुत ही बेसिक सा interview होगा, एक नॉर्मल कन्वर्सेशन होगी आपके और Campus France manager के बीच में, और साथ ही साथ आपके Official documents जो आपने पहले सबमिट कर रखे हैं वो वेरीफाई करे जाएंगे और वो देखेंगे कि आप वो इंडिविजुअल हैं जो फॉरेन स्टडी carry forward कर पाएंगे, और बेसिक सा आपका एक माइंडसेट चेक करेंगे वो वहाँ पे। दूसरी चीज़, अगर आपने वीडियो हमारी Campus France वाली नहीं चेक करी है तो please check out that video, link हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। और साथ ही साथ हो सकता है आपके बहुत सारी अगर क्वेरीज होंगी तो वो हमने कमेंट सेक्शन में पहले ही बहुत सारे आंसर्स वहाँ पे दे दिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आ रही थी कि भाई हमारे को ये नहीं चीज़ पता, ये चीज़ नहीं पता, तो हमने वो चीज़ वहाँ पे आंसर कुछ कर रखे हैं, या हो सकती है जो हमारी छोटी सी एक कम्युनिटी बन गई है यूट्यूब की, आप वहाँ पे वो क्वेश्चंस के आंसर्स पहले ही देख पाएँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ बता दूँ कि एक ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है इस process का जिस जिसमें आपको NOC मिलती है Campus France के द्वारा। आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए, अब आपका interview होगा। आपका interview सक्सेसफुली होने के बाद इसके बाद आपको NOC मिलती है और वही NOC आपको अपने VFS में लगानी होती है। तो शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले क्वेश्चंस के साथ कि क्या-क्या क्वेश्चंस आपसे यूजुअली पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन वही रटा रटा है, आपको बहुत बार पूछा जाएगा। आप जहाँ पे भी जाएंगे, आप यूनिवर्सिटी इंटरव्यूज़ में जाएंगे या किसी भी तरह के जॉब जिन हमारे बंधु बांधवों ने पहले कर रखी है, तो उनसे ये क्वेश्चन वहाँ पे भी पूछा जाता है कि भाई tell me about yourself. अब tell me about yourself आपने ये प्रिपेयर कर ही रखा होगा, तो आपने बस वही छोटा मोटा उसमें चेंजेस करके आप वहाँ पहुँचे, tell me about yourself अपने बारे में याद रखें और वहाँ पे उगल दें। अगला क्वेश्चन होगा कि अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बारे में बताएं। तो आपकी जितनी भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है, जैसे आपने बैचलर्स करी, कोई डिप्लोमा करा, आपने कोई इंटर्नशिप करी, तो उसके बारे में आप याद रखें कि आपने कहाँ पे क्या सीखा। जैसे मान लो आपने बैचलर्स करी तो वहाँ पे आपने एजुकेशनल experience, जैसे भाई मैंने टेक्निकल चीज़ें सीखी या मैंने पब्लिक स्पीकिंग सीखी, मेरी एनालिटिकल स्किल्स बहुत ज़्यादा हो गई और फलाना ढिमकाना, ऐसी चीज़ें बहुत सारी लोग बोलते हैं, तो वो वो सारी चीज़ें आप याद रखें। अगली चीज़ आपसे पूछी जा सकती है कि आपका भी मेन मोटिव क्या है, आप फ्रांस क्यों जाना चाह रहे हैं। तो अधिकांश लोगों का यही होगा कि भाई मैं carry out I want to carry out my education abroad, या आप उसको किसी तरह अपने कोर्स वर्क से रिलेट करें। कुछ लोग बोलते हैं कि हम इंटरनेशनल एक्सपोजर लेना चाहते हैं। आप जानते हैं एक्सपोजर आपने अभी तक कई बार बोल भी दिया होगा, आपने जित, जितनी यूनिवर्सिटीज़ में अभी तक इंटरव्यू दिया होगा, तो एक्सपोजर के साथ लिंक करें और साथ में अपनी फील्ड के साथ लिंक करें। जैसे आप फ्रांस में आप जानते ही होंगे कि ये फैशन लग्जरी इसके लिए फेमस है, तो अगर आपका कोर्स फैशन लग्जरी से रिलेटेड है तो आप वैसे लिंक कर सकते हैं। और अगर आपका कोर्स रिलेटेड है मैनेजमेंट के साथ, तो भी आपके पास बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं फ्रांस के बारे में बोलने के लिए। जैसे कि अगर आप एम I am के लिए यहाँ पे आ रहे हैं, मास्टर्स इन मैनेजमेंट, तो ये कोर्स यहीं पे ओरिजिनेट हुआ था, आप शायद जान चुके होंगे अभी तक, मैं नहीं जानता हूँ, आप ज़्यादा जानकार हैं, तो ये चीज़ भी आपको पता होगी। तो इस इस किस्म से आप ये वाली बातें अगर वहाँ पे कहेंगे तो ये चीज़ भी हेल्पफुल होने वाली है। इसके बाद आपसे पूछा जा सकता है कि अपने कोर्स और स्पेशलाइजेशन के बारे में बताएं। याद रखिएगा दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, आपको कोर्स के बारे में आपके बिल्कुल पता होना चाहिए कम से कम, क्योंकि अगर आप जो कोर्स करना चाह रहे हैं वहाँ पे, अगर आपको उसी के बारे में नहीं पता तो आप क्या जानते, फिर रहने ही दो जाना। तो Campus France में आपको ये चीज़ ज़रूर पूछी जाएगी मेरे ख्याल से कि कोर्स के बारे में बताएं, अपने कोर्स को अच्छे से रिसर्च कर लें। बल्कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एप्लीकेशंस होती हैं, जैसे कि यूनिबडी होती है, न्योमा में पाई जाती है, उसमें आप चैट कर सकते हैं यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ कि जी मेरे को ये बताओ कि कम कल्चर कैसा है वहाँ पे यूनिवर्सिटी में, या क्या-क्या वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं, किस किस्म के वहाँ पे कल्चरल इवेंट्स वगैरह होते रहते हैं। तो वो चीज़ें जब आपको पता होंगी और साथ ही साथ आपका कोर्स कितना वैल्यूएबल है, वो उसकी रैंकिंग क्या है वर्ल्ड वाइड, ये जब चीज़ें आपको पता होंगी तो आप इस सवाल को अच्छे से जवाब दे पाएंगे। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आपने इस कोर्स में इंटरेस्ट कैसे डेवलप करा। तो आप बोल सकते हैं कि कुछ भी, मतलब आप, आपका एक पर्सनल रीज़न होना चाहिए, और अगर नहीं है तो प्लीज़ बनाएं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि मैं फैशन वीक देखा, मेरे को लगा कि यार कपड़े कितने अच्छे होते हैं, मैं भी अब फैशन में ही जाऊंगी या जाऊंगा। तो कुछ इस किस्म का रीज़न आपके पास होना चाहिए और आप उसको एक रिलेट करें अपने पिछली प्रोफाइल के साथ कि आप कैसे देखते हैं इस वर्ल्ड को।
अगली चीज़ आपसे पूछी जा सकती है कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या होंगे इस प्रोग्राम के बाद। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि इंटरनेशनल ट्रैवल, आप भी बोल सकते हैं इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहता हूँ, मल्टीकल्चरल मैं अपनी प्रोफाइल करना चाहता हूँ, इंडिया में मैं रह चुका हूँ, विदेश जाऊँगा, एक अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे मैं अपने कनेक्शंस बिल्ड करना चाहता हूँ, जो भी चीज़ है, जो भी आपका रीज़न है, ये चीज़ बिल्कुल याद रखिएगा कि कभी भी ऐसा ना उनको आ, साबित करें कि आप वहाँ पे सेटल होने जा रहे हैं, क्योंकि वो एक पोटेंशियल इमिग्रेंट नहीं देख रहे हैं। आप क्योंकि स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका मेन टारगेट होना चाहिए कि आप स्टूडेंट की तरह ही उसी हैसियत से बताएं कि भाई मैं ये करना चाहूँगा वहाँ पे। और बाकी ये हमारे व्यूज़ हैं, आपको अगर बोलना है तो आप फ्री हैं, आप बोलें। अगली चीज़ है कि कौन कौन सी कंपनीज़ के साथ आप काम करना चाहेंगे, कई बार पूछ लेते हैं। जब मैं गया था तो मैंने एक वो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पहले ही ऑनलाइन सर्च कर ली थी कि फ्रांस में अगर मैं इस रोल के लिए जा रहा हूँ तो मैं क्या-क्या देख सकता हूँ, मेरे लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पे अवेलेबल होंगी, बल्कि क्या-क्या प्राइस ब्रैकेट में मेरे को सैलरी भी मिल सकती है। तो ये एक छोटी सी रिसर्च, आप जितना इन्फॉर्म्ड होके उस इंटरव्यू में घुसेंगे उतने आप कॉन्फिडेंट दिखेंगे और ये आपके लिए आगे भी बेनिफिशियल होने ही वाला है। अगला सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि was this course available in India, और अगर इंडिया में था तो फ्रांस क्यों आ रहे हो भाई? तो अगर ये कोर्स इंडिया में अवेलेबल है पहली बात तो यहाँ आप एक किस्म से चक्रव्यूह बन चुका है आपके लिए। अगर आपने यूँ कह दिया कि भाई हाँ जी अवेलेबल है इंडिया में, तो ये, और हो सकता है कि अगर बहुत आपका जेनेरिक सा कोर्स हो तो वो इंडिया में भी अवेलेबल हो, तो आपको वो लिंक करना ज़रूरी होगा कि वहाँ पे फ्रांस में क्यों वो ज़रूरी है। तो इसमें से कुछ रीज़न ऐसे हो सकते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि आपका कोर्स इन पार्टनरशिप विद बहुत बड़े बड़े ग्रुप्स होता है, जैसे के पी एम जी के साथ कई बार कोर्स क्लब किए जाते हैं, प्राडा ग्रुप के साथ काफ़ी जगह में लिंक किए गए हैं। आपको वो लिंक करना होगा कि ये कोर्स यहाँ पे इंडिया में ज़रूर अवेलेबल है, लेकिन जो वो इंटरनेशनल एक्सपोजर जो मेरे को फ्रांस में मिलने वाला है वो यहाँ पे शायद ना मिल पाए, इसलिए मैं वहाँ जाना चाहता हूँ। मैं फ्रांस का आर्किटेक्चर एक्सप्लोर करना चाहता हूँ। बड़ी बड़ी बातें आप गा सकते हैं, पर बिल्कुल ये ज़रूर याद रखिएगा कि एक आपको लिमिट में एक कोहेरेंट स्टोरी प्रिपेयर करनी है जो आपके पास्ट से एसोसिएट होती हुई आ रही है और एक, एक मतलब फ्लो कर रही है स्टोरी, एक लहराव जा रहा है, आप समझते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि ये यूनिवर्सिटी क्यों सेलेक्ट करें, तो वही सेम प्रिपरेशन आप जो आपने यूनिवर्सिटी इंटरव्यू के लिए करी थी, क्योंकि जब आपने यूनिवर्सिटी का भी इंटरव्यू दिया होगा वहाँ से भी, वहाँ पे भी आपको ये सवाल पूछा गया होगा कि हमारी यूनिवर्सिटी क्यों, तो वही प्रिपरेशन का जवाब आप यहाँ पे भी दें। रिसर्च करके रखें कि यूनिवर्सिटी की कितनी फंडिंग है, वो किस कल्चरल इवेंट्स में कितना इन्वेस्ट करता है, रिसर्च में कितना इन्वेस्ट करता है, कितने रिसर्च स्कॉलर्स वहाँ पे पहले आ चुके हैं, और रैंकिंग वगैरह क्या, आप रैंकिंग भी मेंशन कर सकते हैं। तो एक रीज़न उनको ज़रूर दें कि यूनिवर्सिटी आप ये क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, do you have any relevant work experience. बहुत से लोग अपने प्रायर वर्क एक्सपीरियंस दिखाते हैं, क्योंकि बहुत से बंदे काम करते हैं पहले, तो वो दिखाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आपके पास वो है तो आप बिल्कुल दिखाइए। हमारे केस में हमारे पास नहीं था, बहुत से स्टूडेंट्स इंटर्नशिप करते हैं, वो आप दिखा दीजिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप सीधा सीधा वहाँ मना कर दीजिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फिर उसके बाद आपका, how are you going to support your studies. तो उसमें बहुत से स्टूडेंट्स बैंक लोन लेते हैं, तो आप बता सकते हैं कि भाई हम एजुकेशन लोन ले रहे हैं अपनी स्टडीज़ को फंड करने के लिए, या फिर हमारी पर्सनल सेविंग्स है। वर्क एक्सपीरियंस वाले बहुत सारे बंदे जो काम करते हैं उनके पास बहुत सारी पर्सनल सेविंग्स जुड़ी रहती हैं, तो आप वो भी बता सकते हैं। दिखाना कुछ नहीं होता है वहाँ पे, बस आपको एक बताना होता है अपने रेफरेंस के लिए। एक चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखिएगा कि आप ये ना बोले वहाँ पे कि भाई हम वहाँ पर जाएंगे और पार्ट टाइम करेंगे तो हम अपनी स्टडीज़ को फंड करेंगे। बेसिकली आपको वहाँ एक तो स्टडीज़ के बीच में टाइम भी नहीं मिलेगा और एक इंटरव्यूअर को थोड़ा सा कंफ्यूजन में डालेगा कि भाई अभी इसके पास पैसे नहीं हैं और ये वहाँ पर जाकर काम मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उस चीज़ को थोड़ा आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बहुत से जो बंदे होते हैं वो अपने प्रायर फील्ड ऑफ स्टडीज़ को चेंज करके अपनी मास्टर स्टडीज़ दूसरे फील्ड में कैरी आउट करते हैं। तो उसके लिए आपको एक बहुत ही सॉलिड रीजन देना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, एक बंदे ने बीए करा है आर्ट्स में और वो जाना चाह रहा है मास्टर्स में मैनेजमेंट के लिए, तो उसके लिए आपको एक बहुत ही सॉलिड रीजन चाहिएगा जिससे आपका आंसर जस्टिफाई हो सके। उसके लिए आप रिसर्च करें, बहुत थॉरो रिसर्च करें कि भाई मैं अपना आर्ट से अब मेरा इंटरेस्ट मैनेजमेंट में ऐसे डेवलप हो रहा है और मैं उसको लिंक कर दें अपने फ्यूचर इंटर्नशिप, फ्यूचर जॉब्स के साथ, तो उसके लिए आपको बहुत ही ये रीजन बहुत ही जस्टिफिकेशन वाला होना चाहिए। अब इससे अगला देखते हैं हम आपका कि आपका कोर्स कब स्टार्ट होने वाला है। तो आप जो भी आपके सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन पे डेट होगी कि भाई हमारा कोर्स इस तारीख से स्टार्ट होने वाला है, तो आप उसमें वहां बता दीजिएगा उनको। इसके बाद आपका एक और क्वेश्चन आ सकता है, what is the level of your French you are having. तो आप इसमें सीधा सीधा उनको बता दीजिएगा जो भी आपके पास लेवल ऑफ फ्रेंच होगा। अगर आपने नहीं सीखी है तो अपने आंसर को सपोर्ट करने के लिए आप ना मत कीजिएगा, उसमें आप बता सकते हैं कि भाई मैं ड्यूओलिंगो से बेसिक सीख रहा हूं अभी, या फिर यूट्यूब वीडियो से सीख रहा हूं, या प्राइवेट ट्यूटर से मैं सीखने लग रहा हूं। तो उससे उनको एक ये हो जाएगा कि भाई बंदा उस कंट्री में जा रहा है तो ये थोड़ा मोटिवेटेड है फ्रेंच लेवल और उनके कल्चर को एक्सेप्ट करने के लिए। वीडियो से हटकर अगर हम आपको कुछ रिकमेंड करना चाहें तो आप फ्रेंच जरूर सीख के आइए, बेसिक लेवल तो ज़रूर सीख के आइए, क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत ही डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ेगा। अगर आप बस में जा रहे हैं तो बहुत ही मुश्किल होती है कि लोगों को इंग्लिश समझ में आए, यहाँ पे बहुत कम बोली जाती है और लोग डायरेक्टली मना कर देते हैं नो। और एक क्वेश्चन जो कि बहुत हमारे कमेंट सेक्शन में आता है कि यहाँ पे पार्ट टाइम मिलती है क्या इंग्लिश में, भाई यहाँ पर इंग्लिश बोलने वाले लोग नहीं मिलते हैं, तो आपको इंग्लिश में पार्ट टाइम कैसे मिलेगी? बेसिक लेवल आप ए वन, अगर आप अभी आपके पास टाइम है तो आप सीख के आइए, नहीं तो यहाँ आकर सीखिएगा, क्योंकि बिना उसके एक लाइफस्टाइल आप नहीं जी पाएंगे, इनके कल्चर में इनहेरिट नहीं हो पाएंगे। आगे मूव ऑन करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि आपको आगे के फर्दर स्टेप्स पता है क्या? इंटरव्यूअर पूछेगा आपसे कि भाई आप कैसे कैसे आप कैरी आउट करोगे, तो आपको सिंपल कहना है कि भाई अब मुझे एक NOC मिलेगी, वो ही NOC मैं अब वीएफएस की फर्दर प्रोसेस के लिए लेके जाऊंगा, और उसके लिए भी हम आपको पूरा गाइड करेंगे, एक पूरी डिटेल वीडियो आपको बनाएंगे हम, वो पाइपलाइन में है अभी, तो उसके लिए आप टेंशन ना लीजिए। और अब हम बात करते हैं कि आपको क्या-क्या documents की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों, जो भी आपके सारे documents आपने Campus France की प्रोसेस में जब एप्लीकेशन प्रोसेस करी थी तो उसमें आपने जो भी documents डाले थे, सभी documents के आपको ओरिजिनल कॉपी लेके जानी है। साथ ही साथ वो आपको रिकमेंड करते हैं कि आप उसकी एक जेरोक्स कॉपी भी निकलवा के ले जाएं। मेरे केस में नहीं लिया था उन्होंने जेरोक्स कॉपी, पर इसके केस में लिया था। तो ये वेरी टू वेरी करता है लोकेशन टू लोकेशन। अब सबसे पहला डॉक्यूमेंट हो गया आपका टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, बहुत ही ज़रूरी है, वो ओरिजिनल लेके जाएं, उसकी एक जेरोक्स भी लेके जाएं। उसके बाद आया आपका बैचलर्स, आपने बीच में कोई अगर इंटर्नशिप कर रखी होगी तो वो documents लेके जाएं ओरिजिनल। उसके साथ साथ अगर आपके पास कोई वर्क experience है तो वर्क experience का लेटर भी लेके जाएं, बहुत ज़रूरी है, दिखाना पड़ता है वहाँ पे, वो मांगेंगे आपसे जब आप बताओगे कि भाई मैंने ऐसे ऐसे मेरा प्रायर रेलेवेंट वर्क experience है इस फील्ड में। उसके बाद आएगा आपका एक सीवी, वो आपको सीवी मांगेंगे, आप सीवी दे दीजिएगा अपना ओरिजिनल एक बना के ले जाइएगा घर से। उसके बाद आपने जो भी Campus France की एक फीस थी उसका एक सर्टिफिकेट होगा, वो आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको ले जाइएगा। इसके बाद आता है आपका एक इंटरव्यू लेटर, जिसको हम फ्रेंच में कॉन्वोकेशन एंथ्रियों भी बोलते हैं,
Entretien.
ऑन, वो आप डाउनलोड कर लीजिएगा Campus France की एप्लीकेशन साइट से। और आते हैं हम नेक्स्ट डॉक्यूमेंट की तरफ, प्रायर रजिस्ट्रेशन एग्रीमेंट, जिसको हम फ्रेंच में अकॉर्ड पैरदिबिया दे इंस्क्रिप्शन भी बोलते हैं। तो वो आपको ये दोनों documents जो मैंने आपको बताया, प्रायर रजिस्ट्रेशन एग्रीमेंट और आपका इंटरव्यू लेटर, ये दोनों आपको Campus France की साइट से डाउनलोड करने हैं। जब आपकी प्रोफाइल वैलिडेट हो जाएगी तो वहां पे आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको। इसके बाद आते हैं आपके कुछ यूनिवर्सिटी के documents जो आप मास्टर्स करने जा रहे हैं, तो उसमें आपके थोड़े बहुत documents यूनिवर्सिटी से आपको लेने होते हैं। क्या-क्या लेने होते हैं? सबसे पहला आ गया आपका यूनिवर्सिटी एक्सेप्टेंस लेटर, कि भाई यूनिवर्सिटी ने आपका एडमिशन एक्सेप्ट कर लिया है, वो आपको एक्सेप्टेंस लेटर मेल करेंगे जब आपका एक एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद आता है आपका registration certificate from the university, कि भाई आपका इस बंदे का इस कोर्स में रजिस्ट्रेशन हो गया और ये कोर्स इसका अब शुरू होगा, तो वो एक रेफरेंस के लिए आपको दिखाना है वहां पे। ये सारे documents आपके वीएफएस में भी लगेंगे, तो इस चीज़ों को आप पहले से ही कैरी आउट करके चलेंगे तो बहुत आसानी रहेगी आपके लिए।
इसके बाद आता है आपका फोटोग्राफ। मेरे केस में नहीं लिया गया था, धीरज के केस में लिया गया था। अब उसके बाद आता है दोस्तों आपका कोर्स कौन सी लैंग्वेज में है। इंटरव्यूअर पूछेगा कि भाई आपका कोर्स किस लैंग्वेज में है। अगर आपका फ्रेंच में है तो आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपनी फ्रेंच लैंग्वेज के देने हैं, जैसे डेल्फ हो गया, डीएलएफ हो गया। अगर आपका कोर्स है इंग्लिश लैंग्वेज में तो अब आता है आपका सबसे बड़ा पार्ट आइल्स टेस्ट स्कोर। अब उसमें भी बहुत से लोग ये टेंशन लेते हैं कि भाई हमने अपना नहीं दिया है आइल्स या फिर टॉयफिल नहीं दिया है, तो अब हम अपनी प्रोफिशिएंसी कैसे प्रूव करें। आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, मेरे केस में मैंने आइल्स नहीं दिया था, धीरज ने दिया था। तो उसके लिए सभी यूनिवर्सिटीज़ आजकल एक सर्टिफिकेट देती है जिसका नाम होता है मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन। जिनका कोर्स पिछली बैचलर स्टडीज इंग्लिश लैंग्वेज में हुई होती है तो वो एक सर्टिफिकेट इशू करके देते हैं कि that his prior studies are carried out in English language, तो वो आपका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कैरी करता है और वो वैलिडेट भी होता है। मेरे केस में हुआ है, धीरज ने आइल्स दिया था तो धीरज को जरूरत नहीं पड़ी थी। तो बेसिकली, और आइल्स के लिए भी आप एक चीज़ याद रखिएगा कि आइल्स आपका दो साल पुराना नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसकी वैलिडेशन डेट खाली दो साल ही होती है। तो उसी बीच के गैप पीरियड में आप उसको दिखाइएगा। अगर आपका नहीं है तो अगर आप आइल्स देना चाहते हैं तो आप दे दीजिएगा, नहीं तो आपका मीडियम ऑफ सर्टिफिकेट भी काम कर जाएगा। उसके बाद दोस्तों आता है आपका Campus France एसओपी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। आपने जो भी फाइलिंग करते हुए Campus France की प्रोसेस में एक एसओपी डाला था जिसमें हमने बहुत डिटेल बताया था कि भाई ऐसे ऐसे आप इसमें ये चीज़ डाल सकते हैं अपने फील्ड के रिकॉर्डिंग और आपका फ्यूचर आउटकम क्या क्या रहेगा। तो वो ही मैंने, मेरे केस में मैंने वो प्रिंट आउट करा था एक पेज पर, एक सिंगल पेज का होना चाहिए, वो आप लेके जाएं प्रिंट आउट कराकर। मेरे केस में वो नहीं देखा गया था, धीरज के केस में देखा गया था। धीरज के केस में एक पूरा डिटेल रिव्यू करा था उन्होंने और उसी में से क्वेश्चंस पूछे थे जो कि हमने आपको क्वेश्चंस ऊपर बताए हैं, तो आप उनको उससे रिलेट कर सकते हैं। एक चीज़ आप याद रखिएगा कि आपके पास जितने भी मैक्सिमम आपके डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल आप डॉक्यूमेंट्स कैरी करेंगे वो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि पता नहीं इंटरव्यूअर क्या मांग ले आपकी स्टडीज़ के रिगार्डिंग जो भी आपने सीवी में डाला है। तो सीवी में आप अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो वो आप डॉक्यूमेंट ना डालें, क्योंकि वो इंटरव्यूअर मांग सकता है, और अगर आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो एक ऑब्जेक्शन लगने का डर रहेगा आपके दिमाग में। तो इसी के साथ अब हम आगे बढ़ते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों एक क्वेरी की जो कि हमारे पास मेल में बहुत ज़्यादा आ रही है कि अभी हम रिसेंट ग्रेजुएट हैं और अभी हमारा डिग्री ऑफ सर्टिफिकेट भी नहीं आया और अभी हमारी लास्ट सेमेस्टर की ट्रांसक्रिप्ट भी पब्लिश नहीं हुई है, तो उसमें हम क्या करें। तो इसमें बहुत से स्टूडेंट्स जो होते हैं वो अपनी प्रोसेस डिले कर देते हैं, इंटरव्यू के लिए थोड़ा डिले खींच देते हैं कि भाई अभी हमें नहीं करना चाहिए इसको। तो आप ऐसा ना करें, इसका हमें आपको एक सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। आप अपनी यूनिवर्सिटी से एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनवा लें, वो आप लेके जाएं ओरिजिनल भी, और उसकी एक जेरोक्स कॉपी लेके जाएं। साथ ही साथ आप अपनी यूनिवर्सिटी का बैचलर्स का जो भी आप डिग्री कर रहे हैं जिसके आपकी ट्रांसक्रिप्ट नहीं आई है, उसका एक आइडेंटिटी कार्ड लेके जाएं कि भाई ये इस कोर्स में एनरोल था। तीसरा, आपकी उसके रेलेवेंट डिग्री में ही जो आपकी पिछले सेमेस्टर्स की थी उनकी एक ट्रांसक्रिप्ट लेके जाएं।
बहुत से केसेस में ऐसा भी होता है कि भाई स्टूडेंट अपने Campus France manager को रिक्वेस्ट कर लेते हैं कि भाई आप मेरी यूनिवर्सिटी को एक मेल डाल दीजिएगा। तो उसमें क्या करते हैं Campus France manager, वो एक मेल डाल देते हैं कि भाई ये स्टूडेंट फ्रांस जाना चाह रहा है अपनी हाईएस्ट स्टडीज़ के लिए, तो इसकी डिग्री कब तक आ जाएगी और आप इसकी थोड़ी प्रोसेस थोड़ी तेज कर दीजिएगा, या फिर जब भी आपको वो एक एक्सटेंशन दे देंगे कि भाई जब भी आपकी डिग्री आ जाए आप एकदम से हमें अपलोड कर दीजिएगा। तो इससे आपका एक प्रोसेस डिले नहीं होगा, एक आपकी प्रोसेस कंटिन्यूएशन में रहेगी, क्योंकि ये जो टाइम होगा आपका जुलाई और अगस्त का, ये आपका पूरा प्रोसेसिंग में जाएगा। Campus France की NOC मिलने के बाद आपको वीएफएस में जाना पड़ेगा। वीएफएस भी एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, 20 से 15 दिन आपका लेता ही लेता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए आप अपनी प्रोसेस डिले ना करें। और अब चलते हैं आगे, देखते हैं थोड़ी सी और डिटेल में चीज़ों को।
तो दोस्तों बात करते हैं अब कुछ और चीज़ों के बारे में जिनका आपको ध्यान रखना ही रखना है। सबसे पहले ये याद रखिए कि आपको जस्टिफाई करने पड़ेंगे आपके जो भी गैप हैं, अगर आपके कोई भी गैप हैं, क्योंकि मेरे से भी पूछा गया था कि आ, आपका कोई गैप रहा है किसी इस आ, किसी टेन्योर के दौरान, तो अगर आपका कोई गैप है तो एक वैलिड रीज़न हो उस चीज़ के लिए। कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनकी डिग्री लास्ट ईयर कंप्लीट हो गई होती है तो कुछ टाइम उसमें ऐसा होता है, तो आप बोल सकते हैं कि ये टाइम मैं यूज़ कर रहा था अप्लाई करने के लिए, मैं अपनी एप्लीकेशन कैरी फॉरवर्ड कर रहा था या मैं कोई कोर्स कर रहा था। अगली बात आ जाती है दोस्तों कि कुछ लोग स्ट्रेस आउट कर रहे होते हैं कि ये भी डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करना है, ये भी डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करना है। जितने डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड थे मैंने और इसने अभी आपको बता दिए हैं, पर कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जिनके बारे में सोचने के लिए अभी ज़रूरत नहीं है, जैसे कि ट्रैवल इंश्योरेंस अभी कराने की ज़रूरत नहीं है, फ़्लाइट टिकट्स वो भी नहीं करानी अभी, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स वो भी अभी करवाने की ज़रूरत नहीं है, साथ ही साथ अकोमोडेशन प्रूफ। लेकिन आपको ये फ्यूचर में अभी काम आने वाले हैं, अभी आप वीएफएस के लिए अप्लाई करेंगे, फॉर्म फिलअप करेंगे, ये सारी डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगी फ्यूचर के लिए, तो आप प्रिपेयर ज़रूर करें इन चीज़ों को फ्यूचर के लिए, क्योंकि एंड मोमेंट पे आपको कमरे भी महंगे मिलेंगे अकोमोडेशन वाले, आपको फ़्लाइटें भी महंगी मिलनी है, और साथ ही साथ आपको इंश्योरेंस तो खैर वही रहता है। तो ये चीज़ें आप बिल्कुल ध्यान दें कि ये डॉक्यूमेंट्स के चक्कर में अपना Campus France interview या प्रोसेस डिले ना करें, ये सिर्फ आपके आगे स्टेप्स में काम आएंगी। तो दोस्तों बात करते हैं अब हमारे experience के बारे में कि मेरा experience Campus France के साथ कैसा था। मैंने फॉर्म फिलअप किया, मेरी इंटरव्यू की तारीख आई, मैं वहाँ पे गया। तो चंडीगढ़ में मैंने भरा था, वहाँ पे मैं पूरा फॉर्मल वॉर्मल पहन के गया था। ज़रूरी नहीं है आप फॉर्मल पहने, पर अच्छा इंप्रेशन आता है अपने हिसाब से देखें। तो वहाँ पे मैं पहुँचा, आपको एक टाइमिंग दी जाएगी, दस मिनट पहले पहुँचे अगर पहुँच सकते हैं तो।
वहाँ पहुँच के थोड़ी देर मेरे को वेट करना पड़ा वहाँ पे। कुछ वहाँ पे पहले से भी स्टूडेंट्स थे जो जानना चाह रहे थे अपने कोर्स और अपनी डिग्री के बारे में, अब फ्रांस के बारे में। तो वहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया, आप वहाँ पे डिटेल्स भी ले सकते हैं। पर मैं वहाँ पे interview के लिए था, तो मेरा interview हुआ, मेरे से वही सारे सवाल पूछे गए जो मैंने आपको अभी पीछे बताए। वो सवाल वगैरह पूछने के बाद लास्ट में मेरे से एक चीज़ उन्होंने पूछी गई थी जो हमने इस video में भी इंक्लूड करी है कि do you know the further steps after this process. तो स्ट्रेसफुल सा होकर मैंने कह दिया कि if given an opportunity, if I make through this interview, I would like to apply for VFS. तो she told me you don't have to worry about this process, there is nothing like if you get this opportunity, we are just trying to know you better. वो हमारे को जानना चाहते हैं, हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना चाहते हैं और इसी के लिए ये सारा तामझाम हुआ है, ये सारी प्रोसेस हुई है। तो बस आप वहाँ पे जाएं, अपने बारे में बताएं और काफ़ी नॉर्मल कॉन्वर्सेशन हुई। फिर उन्होंने मेरे को ये भी बताया कि आपको आगे क्या-क्या करना है, अभी VFS form आप भरेंगे, आपको उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करनी है। एक और चीज़ दोस्तों, आपको NOC कितने टाइम में मिलेगी, कोई भी इसका एक थंब रूल नहीं है। आपको ऐसा नहीं बो-, बोल सकते कि आपको एक दिन में मिल जाएगी या दो दिन में मिल जाएगी, सेंटर टू सेंटर वेरी करेगा। मेरे केस में लगभग दो हफ्ते लग गए थे Campus France की NOC आने में, और ये डिपेंड करेगा हमेशा सिटी और उनके, अ, Campus France office के ऊपर। अब बात करते हैं इसके केस के बारे में।
तो दोस्तों अब बात करते हैं मेरे पर्सनल experience के साथ। मैंने Campus France का ऑफिस दिल्ली ऑप्ट किया था, तो मैं अपना पर्सनल experience जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं उस चीज़ का आप बहुत ज़्यादा एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप Campus France अलायंस फ्रांसे की लोकेशन पे जाएं। मेरे केस में मैं दूसरे <laughs> एम्बेसी में जाके खड़ा हो गया था और वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड था। मैंने पूछा कि भाई मेरा ऐसे ऐसे अभी interview है Campus France का, आधी चीज़ उसको समझ नहीं आया। उसने कहा ठीक है अभी आप आधे घंटे रुकिए, आपका आने वाला है नंबर। मैं आधे घंटे पहले पहुंच गया था। मैं खड़ा रहा, मेरा बारह बजे का interview था, तो बारह बजे तक मैं खड़ा रहा, मेरे को कोई कॉल आउट नहीं हुआ। तो मैंने फिर वहाँ पे जाके सिक्योरिटी गार्ड को पूछा कि मैं अभी अंदर पूछता हूँ, तो फिर वहाँ पे पता लगा कि मेरा तो वहाँ Campus France का interview है ही नहीं, वो लोकेशन है ही नहीं, वो वहाँ से डेढ़ किलोमीटर दूर है। अलायंस फ्रांसे पे Campus France का ऑफिस वहाँ पर है। तो इतनी ही देर में मेरे जो Campus France manager थे रचित शर्मा सर, उनका कॉल आया कि अभिषेक तुम कहाँ पर हो। जब बारह पंद्रह के करीब टाइम हो गया था, मैं जाने लग रहा था। तो मैंने कहा सर मैं ऐसे ऐसे गलत लोकेशन पे पहुंच चुका हूँ और मैं आने लग रहा हूँ। तो he was that much understanding कि उन्होंने मेरी वो चीज़ों को समझा। आप ये ना दोहराएं कि आपके केस में क्या हो, मेरे केस में ये ऐसे हुआ था। तो मैं वहाँ पर गया, भागता भागता गया मैं, तो वहाँ पर जैसे ही पहुँचा तो उन्होंने कहा अभी तुम टाइम लो, और उन्होंने मुझे दस मिनट का टाइम दिया। उसके बाद फिर मेरा Campus France interview carry on हुआ। हमारी एक बेसिक कॉन्वर्सेशन हुई स्टार्ट कि भाई आप कहाँ से हो, कैसे हो, क्या करना चाहते हो, वही सारे बेसिक क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए। उन्होंने मेरे सारे ओरिजिनल documents देखे। मेरे केस में जेरोक्स कॉपी उन्होंने नहीं ली, पर ओरिजिनल documents उन्होंने एक एक चेक किया। धीरज के केस में जेरोक्स कॉपी मांगी गई और उनसे ली भी गई। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि आप जेरोक्स कॉपी लेके जाएं।
मेरे केस में नहीं मांगी गई, इसके केस में मांगी गई। अब उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई तुम्हारे पास कोई फर्दर क्वेश्चंस है, वही सेम क्वेश्चन धीरज वाला। मैंने कहा मेरे को आगे की प्रोसेस पता है क्योंकि मैंने पूरी एक रिसर्च अपनी कैरी ऑन पहले से ही कर ली थी। लास्ट में मैंने जाते हुए उनसे एक क्वेश्चन पूछा कि सर मेरे को NOC कितने टाइम में मिल जाएगी? तो उन्होंने कहा कि विद इन अ डे आपको मिल जाएगी। तो मैंने कहा सर इतनी जल्दी? तो उन्होंने कहा हाँ हाँ भाई आप जाइएगा, पाँच बजे करीब आपको मेल आ जाएगा। तो I was like ठीक है सर, मेरे को थोड़ा सा भाई टेंशन से अलग हटाने करने के लिए कह दिया होगा। पर जब मैं अपने घर पे छः बजे आ गया था तो मैंने देखा कि मेरे पास साढ़े पाँच बजे का मेरे पास मेल आ गया था कि भाई आपकी NOC एक मेल पे आ गई है, वो ही आपको मेल कॉपी आउट करके अपनी VFS process carry on करनी होती है। तो I was quite shocked कि भाई इतनी जल्दी आ जाएगी। तो मैंने सब चीज़ अपनी प्रोसेस फिर उसी के बाद अपनी कैरी ऑन कर दी। मेरी जो ओरिजिनल NOC आई थी जो आपकी Campus France की साइट पर आएगी, उसमें थोड़ा टाइम लगा था, पर आप अपनी एक Campus France की प्रोसेस के बाद NOC, उस NOC को ईमेल वाली को लेके आप VFS की प्रोसेस कैरी ऑन कर सकते हैं। तो मेरे केस में एक ही दिन में काम हो गया था, धीरज के केस में बहुत लंबा टाइम लगा था, दो दो हफ्ते करीब सुनो।
दो हफ्ते।
तो अब यही सब चीज़ हम आपको बहुत डिटेल में बताया है हमने आपको। बाकी ये हम दोनों का पर्सनल एक्सपीरियंस था। इससे हटके अगर आपको कोई भी क्वेरी है, जो भी आपको क्वेश्चंस के रिगार्डिंग, डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग, या फिर आपका कोई भी पर्सनल क्वेश्चन है, आप हमको मेल कर सकते हैं। अभी आपको स्क्रीन पर एक मेल आईडी दिख रही होगी। आप जैसे हमें प्यार दिखा रहे हैं आप दिखाते रहें। और इसी के साथ अब हम इस वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं जल्दी अब हम नए प्रोसेस वीडियो के साथ, जल्दी हम नई वीडियो लेकर आएंगे। Bye bye, take care.